हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल aristotle's biology में। और गाइस जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, आज की वीडियो है m.sc zoology के syllabus के लिए। और गाइस ये जो syllabus है आपका पीजी कोर्सेज के लिए, ये चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का syllabus है, जो अभी मैंने लेटेस्ट में ही डाउनलोड किया है। ठीक है, तो इसमें syllabus की अगर हम बात करें तो ये आपका सेमेस्टरली प्रोग्राम है। दो साल की आपकी m.sc जो है पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है वो कंप्लीट होती है। सेमेस्टर आपके इसमें चार होते हैं और हर एक सेमेस्टर आपके पाँच सौ नंबर का बैठता है। इस तरीके से आपके जो m.sc में मार्क्स बनते हैं वो आपके टोटल दो हज़ार में से बनते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी आज की इस video को। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर है। इसमें ये आपका कोर्स टाइटल बता रखा है, क्रेडिट और टोटल मार्क्स क्या हैं। तो इसमें अगर हम फर्स्ट की बात करें तो इसमें आपका फर्स्ट है animal taxonomy and economic zoology, next उसके बाद में इवोल्यूशनरी biology, तो और थर्ड है आपका non chordata, cell and molecular biology, और फिर उसके बाद में आपका प्रैक्टिकल बता रखे हैं इसी पर ही। तो ये आपका है फर्स्ट सेमेस्टर। उसके बाद क्या क्या इस, ये अभी ये केवल ओवरव्यू है, इसके बाद आपको अभी आगे इसके अंदर के हम पोर्शन के बारे में भी बताएंगे। सेकंड सेमेस्टर की अगर मैं बात करूँ, अगेन उसमें भी आपके इसमें चार ही रहते हैं। फर्स्ट है जेनेटिक एंड बायोस्टैटिक्स, सेकंड है बायोटेक्नोलॉजी एंड बायोइन्फॉर्मेटिक्स। इसमें आपका गाइस कंप्यूटर के बारे में आ जाता है और ये काफ़ी ईजी आपका पोर्शन रहता है सेकेंड सेमेस्टर का। थर्ड है मेमेलियन फिजियोलॉजी और फोर्थ है इसमें आपका बायोकेमिस्ट्री। अगेन इसमें आपके फिर प्रैक्टिकल हो जाते हैं और ये भी आपका टोटल फाइव हंड्रेड मार्क्स का बैठता है। थर्ड है फिर इसमें आपके कोडेटा, डेवलपमेंटल biology, इसको एम्ब्रियोलॉजी के नाम से भी जानते हैं, और इन्वायरमेंट biology, एनिमल बिहेवियर, और फिर इसमें आपका आ जाता है प्रैक्टिकल। इसके बाद अगर हम बात करें फोर्थ सेमेस्टर की, जो आपका लास्ट सेमेस्टर होता है इसमें पीजी का, वो आपका होता है स्पेशलाइजेशन में। मीन्स उसमें आपको स्पेशली किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में पढ़ाया जाता है। जैसे इसमें आपको ग्रुप ए, ग्रुप बी, इस तरीके से आपको काफ़ी सारे इसमें पोर्शन दे रखे हैं और उसके बाद इनमें से आपको कोई भी एक ग्रुप चूज़ करना होता है, या फिर कॉलेज में जो जोन सा भी आपके इसमें ग्रुप रहता है वही आपको पढ़ा दिया जाता है। तो ग्रुप ए की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपका पैरासिटोलॉजी हो जाएगा। अगेन ये भी आपका चार पार्ट में डिवाइड रहता है। ग्रुप बी आपका हो जाएगा फिश एंड फिशरीज, और ग्रुप सी आपका हो जाएगा एंडोक्राइनोलॉजी, डी हो जाएगा साइटोलॉजी एंड साइटोजेनेटिक्स, और ई हो जाएगा एंटोमोलॉजी, और लास्ट हो जाएगा क्रोनोबायोलॉजी। ठीक है गाइस, तो ये आपका फोर्थ सेमेस्टर में से इनमें कोई एक ग्रुप आपको पढ़ना होता है। उसके बाद जैसे कि हमने बात की ही थी स्टार्टिंग में ही कि हम इनके बारे में डीपली थोड़ा बाद में पढ़ेंगे, तो देखते हैं अब इसमें। जैसे आपको फर्स्ट सेमेस्टर में बताया गया था, आप इसमें आपके इसमें चार कोर्स रहते हैं। फर्स्ट कोर्स का नाम था इसमें animal taxonomy and economic zoology. तो गाइज ये आपका पाँच यूनिट में डिवाइड किया हुआ रखा है। यूनिट अगर मैं फर्स्ट की बात करूँ, इसमें हम क्या पढ़ते हैं, टैक्सोनॉमी क्या होती है, उसकी डेफिनेशन, उसके कॉन्सेप्ट, हिस्ट्री, स्कोप और एप्लीकेशंस होती हैं, और ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बैठता है। सेकंड, ये भी आपका बी पार्ट में डिवाइड कर रखा है यूनिट फर्स्ट को। सेकंड है इसमें जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में, उनकी थ्योरीज क्या क्या होती है, है ना, और हिरार्की क्या क्या है, और हायर टैक्सा के बारे में। यूनिट सेकंड की अगर मैं बात करूँ, इसमें हम स्पीसीज़ के बारे में पढ़ते हैं कि स्पीसीज़ की कैटेगरी क्या है, है ना, और डिफरेंट कॉन्सेप्ट इसमें क्या क्या बैठ सकते हैं।
बी है modern trends in taxonomy, behavioural taxonomy, cytotaxonomy and molecular taxonomy. तो इसमें आपकी तीन तरीके की टैक्सोनॉमी इसमें बता रखी है। नेक्स्ट है unit third procedure in taxonomy, ठीक है, कि हम कलेक्शन कैसे करते हैं, उसका फिर प्रोसेस क्या होता है आइडेंटिफिकेशन का, और पब्लिकेशन और डिस्क्रिप्शन का क्या प्रोसेस है। तो ये आपका जो आपका टैक्सोनॉमी कलेक्शन है ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मोस्टली और कहें तो इंटरनली भी आता ही आता है। नेक्स्ट है बी पोर्शन में इसमें आपका आ जाएगा ओरिजिन ऑफ कोड, जो आपका जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर होता है उसके बारे में, रूल्स क्या क्या होते हैं इसके, I C Z N means, I C Z N means क्या होता है आपका international code of zoological nomenclature, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें आपका नोमेनक्लेचर, ठीक है। और फोर्थ यूनिट इसमें आपकी आ जाएगी एनिमल प्रोडक्ट्स, है ना, कि हमें एनिमल से क्या क्या प्रोडक्ट्स प्राप्त होते हैं, जैसे फिश से हमें क्या क्या प्रोडक्ट मिलेंगे, डेयरी से हमें क्या क्या प्रोडक्ट मिलेंगे, पिगरी में क्या होता है, पर्ल फॉर्मेशन कैसे होता है, लीदर और वूल के बारे में। तो इसमें जो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो आपका हो जाएगा इसमें पिगरी और पर्ल। इसी के साथ साथ फिश प्रोडक्ट आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और डेयरी प्रोडक्ट भी अच्छा क्वेश्चन में से एक माना जाता है। सेकंड जो यूनिट फोर का पार्ट है उसका नाम है डोमेस्टिक एनिमल्स, मीन्स जिनको हम पाल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका आ जाएगा poultry, cattle and aquaculture, duck and goat farming. Next question जो आपके इसमें फिफ्थ यूनिट जो आपकी इसमें लास्ट है उसका आपका ये अगेन दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है, इकोनॉमिक इंसेक्ट, इसमें आपका एपीकल्चर आ जाएगा, है ना। जो आपका एपीकल्चर है वो क्या होता है, हनी बी को जो एक तरह से उसको पालने का प्रोसेस है वही क्या कहलाता है एपीकल्चर, सेरिकल्चर, लैक कल्चर और जी pest of common crops, paddy, cotton, wheat, sugar cane etcetera. तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और गाइस ये आपका कंपटीशन लेवल के लिए जो पीजीटी biology में जो आपके कंपटीशन होते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छे पोर्शन में से एक माना जाता है। बी पोर्शन है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, इसको हम आईपीएम के नाम से भी जान जाते हैं, जान, जानते हैं। और ये आपको दो तरीके से होता है, केमिकल्स और बायोलॉजिकल, और ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैठता है यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे आगे आपकी बुक्स आपको रिकमेंडेड कर रखी है कि आप किसके लिए क्या पोर्शन आप लिख सकते हैं। उसके बाद जो आपका इसमें सेकंड कोर्स था, फर्स्ट सेमेस्टर में ही आपके चार पार्ट में डिवाइड है। सेकंड पार्ट है आपका इवोल्यूशनरी biology, ये अगेन आपका पाँच यूनिट में डिवाइड किया हुआ है। यूनिट फर्स्ट की अगर मैं बात करूँ तो प्री बायोटिक इन्वायरमेंट मीन्स जब सजीव या जब जीवन हुआ था उससे पहले का इन्वायरमेंट क्या था, बायोटिक एंड एबायोटिक इन्वायरमेंट, इसी के साथ साथ में थ्योरीज इसकी दे रखी है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। सेकंड है इसमें origin and evolution of economically important microbes. Unit second की अगर मैं बात करूँ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनिमल्स, है ना, स्पेस के अकॉर्डिंग कैसा है, टाइम के अकॉर्डिंग कैसा है, और इसी के साथ साथ में डायनासोर और उनका एक्सटिंक्शन कैसे हुआ इसके बारे में भी यहाँ पे बात कर रखी है। Next dispersion of animals means and barriers, है ना, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ इसमें आपका मैक्रो और माइक्रो इवोल्यूशन आ जाता है, इसी साथ साथ में आपका फाइलोजेनेटिक रेडियलिज्म आ जाता है। ये आपकी जो यूनिट थर्ड का जो फर्स्ट पार्ट है ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बी पार्ट में आपका आ जाएगा मोलिकुलर इवोल्यूशन, जिसमें कंसेप्ट्स की बात करेंगे, ठीक है, मोलिकुलर डाइवर्जेंस की बात करेंगे और इसी के साथ साथ में हम मोलिकुलर क्लोथ्स के, के बारे में भी बात करेंगे। नेक्स्ट आपका जो इसमें है यूनिट फोर, उसमें आपका आ जाएगा मैकेनिज्म क्या है इवोल्यूशन के, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से इस यूनिट से। आइसोलेशन मैकेनिज्म, स्पेशिएशन क्या है, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन क्या है, सेक्सुअल सिलेक्शन क्या है, को इवोल्यूशन क्या है या नेचुरल सिलेक्शन क्या है। ये आपका गाइस शॉर्ट के लिए काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस माने जाते हैं इस पोर्शन में से। और बी पार्ट इसका एडेप्टेशन, ठीक है, ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है कि कलरेशन, मिमिक्री, ये सब कुछ आपका इसी में ही आ जाएगा और ये आपके शॉर्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक माने जाते हैं। लास्ट यूनिट है इसमें आपकी यूनिट फाइव, जिसका नाम है fossil and fossilization, evolution of horse and elephant. और इन दोनों में से हमेशा एक क्वेश्चन आपको लॉन्ग में आता है, हॉर्स या एलिफेंट। और ये आपके यहाँ पे बुक्स रिकमेंडेड कर रखी हैं कि कौन कौन सी बुक्स आपके लिए सही है। आज जो आपका कोर्स थर्ड है जिसका नाम है आपका नॉन कोर्डेटा, वो भी अगेन आपका पाँच यूनिट में डिवाइड कर रखा है। और ये पाँच यूनिट भी गाइस अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं तो वो आपके सी पोर्शन तक भी सब डिवाइडेड की हुई है। यूनिट फर्स्ट में अगर मैं बात करूँ तो इसमें हम क्या बात करेंगे, general organisation and classification of non chordate phyla up to order level. Second इसमें आ जाएगा coelom formation, body symmetry and metagenesis in non chordates. Unit second की अगर मैं बात करूँ वो आपकी गाइस तीन पार्ट में डिवाइड कर रखी है, protozoa, locomotion and reproduction in protozoa. इन दोनों में से एक लॉन्ग क्वेश्चन हर बार आपको देखने में मिलता है आपके एग्जाम्स में। Porifera, skeleton and regeneration in sponges, ये भी आपका शॉर्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मोस्टली आते ही आते हैं। Cnidaria, skeleton in coelenterates and coral reefs, coral reefs भी आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ इसमें आपका आ जाएगा टीनोफोरा, उसकी एफिनिटीज़। सेकंड पोर्शन इसमें आपका हेलमिन्थीज, इसी के साथ साथ में parasitism and parasitic adaptations. C portion इसमें आपका Annelida, polymorphism and excretory system. Unit four की अगर मैं बात करूँ इसमें आपके आ जाएंगे गाइस तीन फाइलम, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। और इसमें जो लार्वल फॉर्म्स है आपके आर्थ्रोपोडा में वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मोलस्का में आपका टोर्जन एंड डिटोर्जन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूनिट फाइव की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका तीन पार्ट में डिवाइड है। इसमें हम बात करेंगे माइनर नॉन सिलोमेट फाइला की। जिस यूनिट फाइव की अगर मैं बात करूँगा जिसमें तो इसमें आपका माइनर नॉन सिलोमेट फाइला आ जाएगा, बी में आपका माइनर आ जाएगा, ठीक है, उसमें आपका नॉन सिलोमेट है, इसमें आपका सिलोमेट है। और सी है इसमें आपका हेमिकोडेट एफिनिटीज़। ये आपका काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। और अगेन यहाँ पर आपकी जो बुक्स है वो आपको रिकमेंडेड कर रखी है। कोर्स फोर है इसमें आपका guys cell and molecular biology. Unit first की अगर मैं बात करूँ इसमें इंट्रोडक्शन ऑफ सेल आ जाएगा, सेल थ्योरी और प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में आ जाएगा, उनकी स्ट्रक्चर आ जाएगी। तो ये यहाँ से आपका हर बार एक लॉन्ग क्वेश्चन देखने में ही आता है, ठीक है।
बी है सेल ऑर्गेनलीज, तो इसमें आपके सेल ऑर्गेनलीज के बारे में बता रखा है कि उनके ओरिजिन क्या है, स्ट्रक्चर क्या है और फंक्शन क्या है, like mitochondria, E R, ribosome, Golgi complex, endosome, है ना। ये आपके काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं, यहाँ से आपके शॉर्ट क्वेश्चन निकलते हैं। न्यूक्लियस और इसके बारे में उसके क्रोमोसोम, न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियर एनवेलोप के बारे में। यूनिट बी है इसमें आपका बायोमेम्ब्रेन, उसकी स्ट्रक्चर और फंक्शन क्या है, transport across membrane, cytoskeleton structure and dynamics of microtubules, actin filaments और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, सीलिया एंड फ्लैजिला। तो ये गाइस जो आपका चल रहा है यूनिट टू, ये आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Cell division, meiosis and mitosis, ये आपका जो कोशिका विभाजन होता है, है ना, समसूत्री अर्धसूत्री, उसके बारे में है। उसके बाद में कंट्रोल सिस्टम है कि सेल साइकिल को कैसे कंट्रोल किया जाता है, फीडबैक सिग्नल्स कैसे हैं और biology of cancer means cancer के बारे में आपको इसमें पढ़ना है। और ये जो आपकी यूनिट सेकेंड है ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपका आ जाएगा प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक जीनोम, इसी के साथ डीएनए की स्ट्रक्चर और इसी के साथ साथ में डीएनए रेप्लिकेशन और डीएनए रिपेयर। बी पार्ट में है इसमें आपका ट्रांसक्रिप्शन और पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशंस। नेक्स्ट आपका इसमें आ जाएगा और जेनेटिक कोड, ये आपका अच्छा क्वेश्चन है, इसमें से आता ही आता है मोस्टली। यूनिट फोर की अगर मैं बात करूँ तो cell adhesion and cell junctions, cellular affinity, cell adhesion molecules जिसको हम कैम्स के नाम से भी जानते हैं, सी ए डबल पॉजिटिव और dependent cell cell adhesion, selectin, integrin और सेल जंक्शंस, कैडेरिन्स, ये आपके इसमें से शॉर्ट के लिए काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं। बी की अगर मैं बात करूँ यूनिट फोर में सेल कम्युनिकेशन, ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है। इसमें अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपकी जो यूनिट है सेकंड और फोर्थ, ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यूनिट थर्ड में आपका बी वाला पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइव में आप इसमें पढ़ेंगे साइटोमेट्री, फ्लो साइटोमेट्री और cell fractionation, light, electron and phase control microscopy. B part है इसमें आपका एक्स ग्राम स्टेनिंग, ये आपकी प्रैक्टिकल के लिए भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर अगेन आपकी बुक्स बता रखी है। तो ये आपका हो गया गाइस फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट। इसके साथ अगर मैं बात करूँ सेकंड सेमेस्टर के लिए तो उसमें आपका जो कोर्स फाइव है उसका नाम है जेनेटिक एंड बायोस्टैटिस्टिक्स। ये भी अगेन आपकी पाँच यूनिट में डिवाइड की हुई है। फर्स्ट यूनिट में हम बात करेंगे मेंडेलियन प्रिंसिपल्स की, है ना, और जीन के स्ट्रक्चर के बारे में। और सेकंड में हम बात करेंगे मेथड्स ऑफ जेनेटिक ट्रांसफ़र। ये आपका अच्छा क्वेश्चन है, आते ही आता है आपके एग्जाम में, ट्रांसफॉर्मेशन, कंजुगेशन और ट्रांसडक्शन। ये यूनिट फर्स्ट में फिर आपका जो बी पार्ट है वो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जेनेटिक ट्रांसफ़र, उसके मेथड्स क्या हैं। तो ये गाइज आपका बोर्ड में आपने इलेवेंथ क्लास में बैक्टीरिया में पढ़ा होगा, है ना, ट्रांसफॉर्मेशन, कंजुगेशन, ट्रांसडक्शन, ये अच्छा क्वेश्चन है आपका। बैक्टीरियोफेज इसके टाइप क्या है, स्ट्रक्चर क्या है। यूनिट सेकंड की अगर हम बात करें इसमें हम क्रोमोसोम के बारे में पढ़ेंगे।
और इसमें आपको पोल्टीन और लैम्ब्रोस क्रोमोसोम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बी पोर्शन है इसमें आपका जीन मैपिंग, ठीक है, इसमें जीन मैपिंग के बारे में है आपका। यूनिट थर्ड में आपका पॉपुलेशन जेनेटिक्स आ जाएगा, उसी से रिलेटेड आपके जो लो है इसमें जैसे हार्डी विनबर्ग लो और उसी के ऊपर आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं और ये आपका नेट के लिए भी काफ़ी अच्छा है। बी में आपका आ जाएगा सोमेटिक सेल जेनेटिक्स, इसमें सेल फ्यूजन और हाइब्रिड्स के बारे में हम बात करेंगे। जेनेटिक डिसऑर्डर्स क्या क्या होते हैं, क्रोमोसोमल वाला हो जाएगा इसमें आपका, तो ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन है, में से एक यूनिट है, यहाँ से आपके क्वेश्चंस निकलने की काफ़ी अच्छी उम्मीद रहती है। यूनिट फोर में हम पढ़ेंगे बायोस्टैटिक्स और जिसमें आपका क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव ये आपका काफ़ी अच्छा है और काफ़ी ईजी भी है। इसकी जो आपकी बुक रहेगी वो काफ़ी ईजी लैंग्वेज भी है उसकी, तो आपको अलग से कोई नोट्स बनाने की कोई इसमें ज़रूरत भी नहीं है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आपको ये आपके एग्जाम्स में देखने के लिए आसानी से मिल जाएगा। B portion mean median mode, इनमें से हर बार एक क्वेश्चन आता है। स्टैंडर्ड डेविएशन पर आपका न्यूमेरिकल आएगा इसमें। और ये जो आपका पोर्शन है इसमें बायोस्टैटिक्स वाला, वो आपके बीएड में भी काफ़ी हेल्पफुल रहता है। ये बीएड में भी आपका अलग से ही एक पूरा पूरा सब्जेक्ट चलता है। यूनिट फाइव में अगर मैं बात करूँ chi square test, T test, ये आपका इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों ही। प्रोबेबिलिटी क्या होती है, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन, और जी बी पोर्शन में आपका कोरिलेशन एनालिसिस। तो गाइज ये आपके इंपॉर्टेंट इसमें से क्वेश्चंस भी साथ साथ में आपको बताते हुए चल रही हूँ। तो ये आपका हो जाएगा सेकेंड सेमेस्टर में आपका फिफ्थ कोर्स। नेक्स्ट है आपका इसमें सेकेंड सेमेस्टर में ही नेक्स्ट है आपका इसमें course six biotechnology and bioinformatics, जिसमें अगेन पाँच यूनिट में डिवाइड किया हुआ है, सब डिवाइडेड भी आपकी यूनिट्स हैं। यूनिट फर्स्ट में आपका basic concepts of genetic engineering, vector cell tissue culture, और बी में आपका आ जाएगा डीएनए रिकॉम्बिनेशन और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ये अच्छा है। यूनिट सेकंड की अगर मैं बात करूँ, इसमें मोलिकुलर टेक्निक्स आ जाएंगी, जिसमें डीएनए आइसोलेशन, इलेक्ट्रोफोरेसिस, माइक्रो इंजेक्शंस और फिश और गिसी आपकी टेक्निक ही है ये, और पीसीआर, ये आपके तीन काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं, फिश, गिश और पीसीआर, ठीक है। और बी पोर्शन है इसमें आपका application of biotechnology. Unit third है आपका इसमें बायो इन्फॉर्मेटिक्स, इसमें कंप्यूटर कंप्यूटर के कंपोनेंट्स के बारे में बात करेंगे, ये आपका इंपॉर्टेंट है। और लॉजिक गेट, फ्लो चार्ट, ठीक है, इसमें हम कंप्यूटर के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट है आपके इसमें यूनिट थर्ड में बी पोर्शन, उसमें M S Word, power point, introduction of DNA, sorry introduction of database management system, और सी है इसमें आपका इंटरनेट, ठीक है। इसमें ये जो आपका दे रखा है ब्रैकेट में, ये आपका शॉर्ट के लिए इंपॉर्टेंट है कि ईमेल किसे कहते हैं, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है आपकी इलेक्ट्रॉनिक मेल, है ना, डब्ल्यू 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 डॉट क्या है, ये आपका अच्छा क्वेश्चन है, ईमेल, जीमेल। यूनिट फोर की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपका डाटा बेसिस आ जाएगा, प्राइमरी और सेकेंडरी।
और बी पोर्शन में आपका डीएनए डाटाबेस ऑफ जापान, ये गाइस इसमें आपकी नई चीज़ इसमें ऐड ऑन हुई है। ये आपके इसमें यूनिट जो फोर है उसमें आपकी कुछ चीज़ इसमें नहीं जुड़ी है, ऐड ऑन हुई है इसमें। यूनिट फाइव है, इसमें आपका collecting and storing sequence, local alignment, B है ग्लोबल अलाइनमेंट, और सी है इसमें phylogenetic prediction, prediction and gene prediction and analysis. तो इसमें गाइस आपका थोड़ा पोर्शन ही नया ऐड ऑन हुआ है यूनिट फोर्थ में और फिफ्थ में। नेक्स्ट इसमें आपका मैमेलियन फिजियोलॉजी, ठीक है, ये आपका थर्ड है इसमें यूनिट की अगर हम बात करोगे ना, पाँच आपकी इसमें यूनिट है इसमें भी। फर्स्ट आपका है इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम, है ना, बी एम आर, ये आपका शॉर्ट में आता है B M R. Second portion इसमें आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, है ना, कैसे किसमें कैसे होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, तो इसमें आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में होगा। यूनिट सेकंड में अगर मैं बात करूँ ब्लड एंड सर्कुलेशन के बारे में होगा। बी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपका कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ये आपका हार्ट से रिलेटेड हो जाएगा। ई सी जी और जी बी पी, ये आपका इम्पोर्टेंट है इसमें से, और सेल स्ट्रक्चर, ठीक है। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ इसमें आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम आ जाएगा, और उसी साथ साथ में उसकी जो फिजियोलॉजी है उसके बारे में आ जाएगा, यूरिन के बारे में हो जाएगा कि कैसे यूरिन का फॉर्मेशन रहता है। और बी है इसमें आपका नर्वस सिस्टम, इसमें हम न्यूरॉन्स के बारे में बात करेंगे। और फिर ही इसमें है अगेन आपका सेंस ऑर्गन्स आ जाएंगे, vision, hearing and tactile response. Unit four की अगर मैं बात करूँ इसमें आप हमारा आ जाएगा क्या, रिप्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है, ओव्यूलेशन क्या होता है, प्रेगनेंसी क्या है, लैक्टेशन क्या है, रिप्रोडक्टिव प्रोसेस क्या है। और बी पोर्शन है इसमें आपका एंडोक्राइन ग्लैंड्स। और यूनिट फाइव की अगर मैं बात करूँ इसमें आपका थर्मो रेगुलेशन है। और यूनिट अगर मैं फाइव में बी पोर्शन की बात करूँ तो इसमें आपके टेस्ट बता रखे हैं, ELISA test, R I A, RIA test, है ना, तो ये आपका इसमें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका क्या, बायोकेमिस्ट्री। इसमें जो आपकी यूनिट फर्स्ट है उसमें structure of atoms, molecule and chemical bonds, stabilizing, stabilizing interactions, ये आपका इसमें आ जाएगा। बी पोर्शन में आपका कंपोजिशन आ जाएगा बायोमोलिक्यूल्स का, किस किस का, carbohydrate, lipid, protein, nucleic acid and vitamins. Unit second में हम बात करें तो उसमें प्रोटीन के बारे में आ जाएगा, रामचंद्रन प्लॉट क्या है, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है नेट के अकॉर्डिंग भी और आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग भी। और इसी के साथ साथ में प्रोटीन के टाइप्स आ जाएंगे। नेक्स्ट सेकंड है इसमें आपका conformation of nucleic acid, A D N A, B D N A, Z D N A, है ना, और टी आर एन ए के बारे में आ जाएगा, माइक्रो आर एन ए के बारे में आ जाएगा। यूनिट थर्ड में हम पढ़ेंगे इसमें principle of catalysis, enzymes and enzyme kinetics. और इसमें आपका बी पोर्शन में आपका इसमें आ जाएगा प्रिंसिपल्स ऑफ बायोफिजिकल केमिस्ट्री, कि पीएच क्या है, बफर से आप क्या समझते हो, रिएक्शन काइनेटिक्स से क्या आप क्या समझते हो, इस तरीके से। यूनिट फोर में आपका आ जाएगा बायो एनर्जेटिक्स।
कपल रिएक्शन क्या होती है, ग्रुप ट्रांसफ़र कैसे होता है। और बी पोर्शन है इसका catabolism of carbohydrate, lipid, amino acid and nucleotides. Unit five में इसमें आपका है ग्लाइकोजेनेसिस और जी ग्लूकोजेनेसिस, फैटी एसिड सिंथेसिस, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बी में आपका आ जाएगा क्रोमेटोग्राफी क्या होती है, ठीक है। इसी के साथ साथ में आपकी और अलग चीज़ें भी इसमें आपकी बता रखी हैं। तो ये आपका हो गया बायोकेमिस्ट्री का syllabus. नेक्स्ट उसके बाद में आपका स्टार्ट हो जाता है थर्ड सेमेस्टर या सेकेंड ईयर, ठीक है। तो इसमें हमारा जो पहला रहता है वो क्या रहता है, कोडेटा। तो कोडेटा में आपका इसमें जो फर्स्ट है वो क्या है, प्रोटोकोडेटा। उसमें हम ओरिजिन के बारे में बात करेंगे, इवोल्यूशन कैसे हुआ है कोडेट का उसके बारे में बात करेंगे, और इसमें जनरल ऑर्गेनाइजेशन के साथ साथ एफिनिटीज़ के बारे में बात करेंगे, किसकी, लार्वेसी, थैलिएसी और सिफेलोकोडेट के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट है। बी पोर्शन है इसमें आपका वर्टिब्रेट एंसेस्ट्री के बारे में, और सी पोर्शन है इसमें आपका general and comparative account of integumentary system and endoskeleton system. तो इसमें आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंटेग्यूमेंट्री सिस्टम। यूनिट सेकंड में आपका फिश के बारे में पढ़ेंगे, है ना, और सेकंड में हम एम्फीबिया के बारे में पढ़ेंगे। इसमें आपका पेरेंटल केयर और न्यूट्रिनी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूनिट थर्ड है आपकी रेप्टिलिया, और इसमें चेलोनिया आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। एडेप्टिव रेडिएशन आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यूनिट फोर में हम पढ़ेंगे बर्ड्स के बारे में, उसमें फ्लाइट एडेप्टेशन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ माइग्रेशन और टेरिटोरियल बिहेवियर भी आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। मैमल्स की अगर मैं बात करूँ तो इसमें एफिनिटीज़ और ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे हम प्रोटोथीरिया का, है ना। और सेकंड में हम पढ़ेंगे क्या, एफिनिटीज़ मार्सुपिलिया का, और सी में हम पढ़ेंगे एक्वेटिक मैमल्स, ठीक है। और इसी के साथ साथ में उन पे उनमें एडेप्टेशंस क्या हुए हैं, है ना, किसके डिफरेंस में, सीटेसी के डिफरेंस में। तो ये आपका हो गया क्या, कोडेटा का। या डेवलपमेंटल biology यूनिट फर्स्ट की अगर हम बात करें, इसमें आपका इंट्रोडक्शन दे रखा है इसके बारे में, और ये जो आपका इंट्रोडक्शन है इसमें आपकी काफ़ी सारी थ्योरीज है और सारी सारी थ्योरीज ये आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर बार यहाँ से एक क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। स्टार्टिंग वाली आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट उसके बाद में आपका पार्थेनोजेनेसिस बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन बहुत बढ़िया बैठता है यहाँ से। बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है, तो इसमें आपको पोटेंसी ये सारे टर्म आपको क्लियर होनी चाहिए। यूनिट सेकंड की अगर मैं बात करूँ, इसमें गैमीट एंड फर्टिलाइजेशन के बारे में, स्पर्मेटोजेनेसिस क्या है, ऊजेनेसिस क्या है, या फर्टिलाइजेशन कैसे होता है या किसे कहते हैं, ये आपकी यूनिट सेकंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बी की अगर मैं बात करूँ, अर्ली डेवलपमेंट में आपका क्या क्या जाए, cleavage, blastula, pattern of cleavage क्या है, तो क्लीवेज काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है इसमें, है ना, उसके टाइप्स क्या क्या है, मोरुला, ब्लास्टुला। यूनिट थर्ड में आपका गैस्ट्रुलेशन का आ जाएगा और ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन के लिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यूनिट फोर में आपका आ जाएगा body axis formation in Drosophila, ये आपकी इसमें थोड़ा न्यू चीज़ ऐड ऑन हुई है। और बी पोर्शन इसमें रीजनरेशन, ये आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वहाँ पे आपने स्पंज में पढ़ा था, ठीक है, और यहाँ पे आप इस किसमें पढ़ोगे रीजनरेशन, प्लेनेरिया का, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। यूनिट फाइव में आप पढ़ेंगे एजिंग के बारे में, जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन बैठता है।
और इसमें भी आपका बी पार्ट में एबनॉर्मल डेवलपमेंट कि अगर नॉर्मल डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम है, तब किस टाइप का हो सकता है, तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन निकलता है, या तो टेराटोलॉजी या फिर नियोप्लेसिया, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस उसके बाद आपका इन्वायरमेंट biology, ठीक है। नाम में ही है कि हाँ ये आपके लिए काफ़ी ईजी रहेगा, लेकिन एक्चुअल में ये इतना ईजी होता नहीं है m.sc लेवल में जितना ईजी हम लोगों ने पहले पढ़ा रखा, पढ़ा हुआ है या पढ़ रखा है, है ना। तो गाइस ज़्यादा इसको लाइटली नहीं लेना है। तो यूनिट फर्स्ट की अगर हम बात करें, इसमें इन्वायरमेंट के बारे में बात करेंगे कि जो इन्वायरमेंट है वो दो कंपोनेंट से मिलकर बना है, बायोटिक और एबायोटिक, मतलब सजीव और निर्जीव से, उसके बारे में ये आपका अच्छे क्वेश्चन डिफरेंस में आ जाता है बायोटिक और एबायोटिक के बारे में। और सेकंड आपका हैबिटेट और नीच, इनमें अंतर क्या है, ठीक है। और नीच के टाइप इसमें आपका आ जाएगा, करेक्टर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, रिसोर्स पार्टिनी, पार्टीशनिंग क्या होती है, ये आपका शॉर्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। सी पोर्शन इसमें आपका बायोजियोग्राफी, अच्छा क्वेश्चन है गाइस ये भी। यूनिट सेकंड में आप पढ़ेंगे क्या है इसमें पॉपुलेशन डायनेमिक्स, ठीक है, आर एंड के सिलेक्शन, ये अच्छा क्वेश्चन है। आप पढ़ोगे कम्युनिटी इकोलॉजी, ठीक है, इसमें आपका एज एंड इकोटोन्स, ये अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन निकलता है ये। यूनिट थर्ड में आप पढ़ेंगे इकोसिस्टम इकोलॉजी, और यहाँ से आपका ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन चलता है, ठीक है। इनमें से किसी एक का आपको दे देते हैं, टेरेस्ट्रियल में फॉरेस्ट का दे देंगे या ग्रासलैंड का दे देंगे, फ्रेश वाटर का दे देंगे, मैराइन का दे देंगे, है ना। इनमें से कोई एक आपको दे देते हैं लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। Ecological succession most important question guys, इसके टाइप भी मैकेनिज्म के हैं ना, तो ये आपकी यूनिट थर्ड का जो भी पार्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर्थ की अगर मैं बात करूँ, इसमें हम पॉपुलेशन इकोलॉजी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। बी पोर्शन में आपका आ जाएगा बायोडाइवर्सिटी स्टेटस के बारे में, और यूनिट फाइव में आपका आ जाएगा कंजर्वेशन biology, है ना, संरक्षण करके आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, है ना। <laughs> क्या बोल रहे हो कि आपको याद ही नहीं है, आपका ये b.sc में पोर्शन था, ठीक है। तो कंजर्वेशन biology का आपका गाइस उसमें आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका इसमें इन्वायरमेंट biology का। लास्ट है उसका नाम क्या है आपका, एनिमल बिहेवियर, ठीक है। इसमें फर्स्ट आपका ये इथोलॉजी है ना, इसमें एनिमल बिहेवियर के बारे में ही बात होती है। बी में स्टीरियोटाइप बिहेवियर, लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी अच्छा निकलता है, टैक्सी रिफ्लेक्सेस है ना, इसमें से आपका जो बी वाला पोर्शन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कहीं से कुछ भी क्वेश्चन वो आराम से आपको उठा के दे सकते हैं। सी है इंडिविजुअल बिहेवियर पैटर्न, है ना, कन्फ्लिक्ट बिहेवियर, ये भी गाइस अच्छा क्वेश्चन है। यूनिट सेकंड में अगर मैं बात करूँ लर्निंग एंड मेमोरी, पूरा का पूरा ही इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन है ना, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ इन्वायरमेंटल परसेप्शंस, है ना, इन्वायरमेंट के परसेप्शंस, तो इसमें आपका electrical, chemical, olfactory, auditory and visual. तो ये गाइस ऐसी चीज़ें हैं नॉर्मली आपको पता है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा और अगर आप जान लोगे तो आप अपने आप से काफ़ी अच्छे क्वेश्चन लिख कर वहाँ पे आ सकते हो। बी है बायोलॉजिकल रिदम, मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें से आपको एक भी चीज़ नहीं स्किप करनी है, ठीक है। यूनिट फोर्थ की अगर मैं बात करूँ, इसमें हम न्यूरल एंड हार्मोनल कंट्रोल के बारे में बात करें कि बिहेवियर कैसे मतलब कंट्रोल होता है इनसे, और बी आपका फिरोमोन्स एंड बिहेवियर, तो यूनिट फोर आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Unit five neuro endocrine control of behaviour, ठीक है जी, ये आपका अच्छा क्वेश्चन है। सोशल बिहेवियर, इसमें जो आपका एक किन सिलेक्शन है, एल्ट्रुइज्म है, ये आपकी न्यू चीज़ें ऐड होने हुई है और ये गाइज आपके नेट के लिए काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये आपको स्किप नहीं करने हैं। उसके बाद गाइज जैसे कि आपको डेढ़ साल हो चुका है पढ़ते पढ़ते, आपने तीन सेमेस्टर क्लियर कर लिए हैं, उसके बाद में आप फोर्थ सेमेस्टर में एंटर करोगे और गाइज ये यहाँ से आपकी चॉइस चल जाती है, ठीक है। अभी तक यूनिवर्सिटी का एक बर्डन था, नहीं करना है तो करना है, और इसके बाद में यहाँ से आपकी चॉइस चलेगी कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो ऐसे नहीं कि यूनिवर्सिटी आपका ध्यान नहीं रखती है, काफ़ी अच्छे से ध्यान भी रखती है। तो गाइस जिसमें आपके ग्रुप्स दे रखे हैं, है ना, तो इन ग्रुप्स में आप कोई भी चीज़ अपनी ऐड ऑन कर सकते हो कि आपको स्पेशलाइजेशन किस चीज़ में करना है m.sc में, ठीक है। जैसे आपका पैरासिटोलॉजी है, उसमें अगेन आपकी पाँच यूनिट दे, दे रखी है, ठीक है। ठीक है आपका ग्रुप भी हो गया, ठीक है। फिश एंड फिशरीज, तो इसमें आपके चार ही कोर्स चलेंगे, तो यहाँ पे इनका नाम दे रखा है, आ, क्योंकि गाइस मेरा स्पेशलाइजेशन एंटोमोलॉजी में था तो इसलिए मैं उसी के बारे में बात करूँगी। तो यहाँ से आपका फिश एंड फिशरीज जो गाइस आप लोग जो भी इसमें से कर रहे हैं तो वो प्लीज़ स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ से अपना syllabus देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका फिशरीज़ का चल रहा है, ये मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन लास्ट में दे रखा है। और फोर्थ सेमेस्टर आप अगर चाहें तो ग्रुप सी है आपका एंडोक्राइनोलॉजी, इसमें अगेन आपका चार पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। और फिर उसके बाद में ये आपका है group D cytology and cytogenetics के बारे में। और गाइज ये है हमारा जाना माना पोर्शन फोर्थ सेमेस्टर में ग्रुप ई, जिसको हम एंटोमोलॉजी के नाम से जाने जानते हैं। एंटोमोलॉजी में हम इंसेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो इसमें अगेन आपका ये चार पार्ट में डिवाइड किया रखा है। तो फर्स्ट में अगर हम बात करें तो जनरल इंसेक्ट biology, तो जितने मज़े आपने सेकेंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर में किए थे गाइस, यहाँ पे आपको वो सभी क्या ना भुला कर आगे बढ़ना है, है ना। m.sc का जो लेवल है यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में, क्योंकि एकदम से सब कुछ यहाँ पे आके चेंज होने लगता है, ठीक है। और ये आपकी यूनिट्स यहाँ पर बता रखी है। तो इसमें अगर बात करें यूनिट फर्स्ट, उसमें इंसेक्ट टैक्सोनॉमी के बारे में है, उनके प्रिंसिपल है, ठीक है। ये काफ़ी हेक्टिक रहता है सही बताऊँ तो। यूनिट बी की अगर मैं बात करूँ, इसमें एफिनिटीज चलेगी, है ना, डिफरेंट ऑर्डर्स की, ठीक है। यूनिट सेकंड की अगर मैं बात करूँ तो इसमें ओरिजिन, इवोल्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे हम, है ना, टाइम और स्पेस के साथ में अच्छा क्वेश्चन है। इकोलॉजिकल डायनेमिक्स, ठीक है। माइग्रेशन इन इंसेक्ट ये सही है। फाइलोजेनेटिक एनालिसिस, इसमें आपका जो स्पेशिएशन है ये काफ़ी अच्छा है, है ना। यूनिट थर्ड की अगर मैं बात करूँ, इसमें इंसेक्ट कलेक्शन गाइस बिल्कुल फेवरेट क्वेश्चन है, है ना, मेरा भी <laughs> और प्लस एग्जामिनर का भी। तो इंसेक्ट कलेक्शन ये आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और मोस्टली हर बार देखने को ही मिलता है। इंसेक्ट रियरिंग भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूँ तो इस यूनिट में आपका कलेक्शन वाला और उसका प्रिजर्वेशन कहा जाता है और बिल्कुल मज़े वाला है, है ना। देखिए जो मन खुश हो जाता है बच्चे का, वो वाला क्वेश्चन उसमें से एक है ये। यूनिट फोर्थ की अगर मैं बात करूँ तो इसमें इंसेक्ट इंटेग्यूमेंट, गाइस आप इंसेक्ट पढ़ रहे हो और ये ना पढ़ो हो ही नहीं सकता <laughs> मीन्स ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और देखने को मिलता ही मिलता है, ठीक है।
मोल्टिंग भी अच्छा है। यूनिट फाइव की अगर मैं बात करूँ, हेड ओरिजिन कैसे होता है, उसकी स्ट्रक्चर क्या है, मॉडिफिकेशंस क्या है, तो भी छोड़ के नहीं आना है, है ना, मीन्स करना ही करना है। ये आपका हेड हो गया, सेकंड आपका थोरेक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद में आपका इसमें चलेगा सेकंड पोर्शन, इसका नाम है एनाटॉमी और फिजियोलॉजी ऑफ इंसेक्ट, ठीक है जी। तो इसमें आपको यूनिट फर्स्ट में आप, आप लोग इसमें क्या पढ़ोगे, anatomy and physiology of digestive system. हर बार एक ही इसमें से आना ही आना है, ठीक है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम या रेस्पिरेटरी, सर्कुलेटरी, एक्सक्रीटरी, और बढ़िया क्वेश्चन है, है ना, हर बार एक आना ही आना है इनमें से। यूनिट सेकंड में आपका आ जाएगा इसमें एडेप्टेशन इन इंसेक्ट, ये अच्छा है, और wing coupling apparatus and mechanism of flight, ये करना ही करना है। बायो लुमिनेसेंसेस, ये भी अच्छा है, ठीक है। साउंड प्रोडक्शन शॉर्ट के लिए अच्छे हैं ये वाले। यूनिट थर्ड में इसमें एक्सोक्राइन ग्लैंड आ जाएगी, structure function, endocrine gland, neural control of endocrine system in insect और फिरोमोन्स एंड their glands. तो इसमें आपका फिरोमोन्स ये तो करना ही करना है, आना ही आना है, बाकी ये सब चीज़ें भी आपको करनी ही है, छोड़ के गाइस कुछ भी नहीं आना है, ठीक है। पढ़ना सब है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। यूनिट फोर्थ में आपका आ जाएगा male and female reproductive system, जैसे कि आप लोग बच्चे तो नहीं रहे हैं ना, पीजी कर रहे हो, मीन्स इन दोनों में से एक तो आना ही आना है, या तो मेल या फीमेल। क्या बोल रहे हो भाई कि भाई दीदी तो सब कुछ बता रही है, नहीं भाई, इसके बाद में नेट के लिए जाओगे, पीएचडी के लिए जाओगे, है ना, तो नॉलेज बननी चाहिए, है ना, ये आपका बेसिक चलेगा नेट में, ठीक है। जितनी अच्छी मेहनत यहाँ पे करोगे उतना आपको वहाँ पर बोलते हैं ना फल मिलेगा, तो आपका वो फल मीठा मिलेगा, ठीक है। गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, ये भी आपको करना है, अर्ली और पोस्ट, ये आपका इसमें आ जाएगा। सी है सेक्स डिटर्मिनेशन, ठीक है। यूनिट फाइव में इसमें चलेगा आपका insect nutrition, role of vitamin C, guys नई चीज़ है देखो, ठीक है, तो नई चीज़ है तो ये भी नहीं छोड़नी है, ठीक है। कभी सोचो कि नहीं ना मेहमान है तो भाई उसको ज़्यादा टाइम देना है आपको। और बी पोर्शन में आपका आ जाएगा इसमें extra and intracellular micro organism and their role in physiology, artificial diets, ठीक है। तो ये आपका सेकंड इसमें हो गया। थर्ड है इसमें आपका अप्लाइड एंटोमोलॉजी फर्स्ट, और लास्ट वाला जो आपका रहेगा अप्लाइड एंटोमोलॉजी सेकंड, और उसके बाद डिग्री लेके घर में, है ना, नहीं भाई नेट का फॉर्म डालना है या जो भी आपको करना है आप उसके लिए अप्लाई करना है, ठीक है। यूनिट फर्स्ट की अगर हम बात करें इसमें आपका आ जाएगा इंसेक्ट पॉपुलेशन, ठीक है, लोकल लोकस्ट फेस थ्योरी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका इसमें, है ना, ये आपका शॉर्ट और लॉन्ग दोनों में बढ़िया तरीके से आ सकता है। यूनिट सेकंड की अगर हम बात करें इसमें इंसेक्ट प्लांट इंटरेक्शन, ठीक है, उनके बीच में कैसे इंटरेक्शन रहता है। बी में डिफेंस मैकेनिज्म कहा जाएगा, है ना, जो प्लांट्स करते हैं किसके अगेंस्ट में, इंसेक्ट के अगेंस्ट में। यूनिट थर्ड में आपका सिस्टमिक पोजीशन एक्सेट्रा, ओके, ठीक है। बी में आ जाएगा पेस्ट ऑफ स्टोर्ड ग्रेन्स, है ना, कि जो स्टोर्ड ग्रेन्स रहता है उन पर पेस्ट कौन कौन से लग जाते हैं।
और फोर्थ यूनिट है इसमें आपकी पेस्ट आउटब्रेक, ये इंपॉर्टेंट है आपका। इसी के साथ साथ में जो नेचुरल कंट्रोल है इंसेक्ट पेस्ट का, है ना, वो आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो ये बीटी बीटी क्रॉप है ना, बैसिलस थुरिंजिएंसिस से निकाला गया था, याद होगा ट्वेल्थ में रटाफिकेशन तकड़ी हुई होगी, है ना, इस नाम को लेकर बैसिलस थुरिंजिएंसिस, है ना। तो गाइज ये आपका अच्छा है। इस बार वैसे काफ़ी टॉपिक इसमें न्यू एड ऑन हुए हैं। यूनिट फाइव है आपका इसमें हिस्ट्री, है ना, principle and scope of biological control, तो ये आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, ठीक है। तो गाइज ये आपका इसमें हो जाएगा अप्लाइड एंटोमोलॉजी फर्स्ट, और उसके बाद है अप्लाइड एंटोमोलॉजी सेकंड। इसमें अगेन ये भी आपका पाँच यूनिट में डिवाइड कर रखा है, और अगेन फिर इनको भी आपका कहीं कहीं पे सब डिवाइडेड भी कर रखा है। यूनिट फर्स्ट में आपका आ जाएगा क्या, classification of pesticide based on chemical structure, ठीक है, मोड ऑफ एंट्री किस तरीके से वो एंटर करते हैं, एक्शन कैसे करते हैं उसमें। में आपका आ जाएगा इसमें mode of action etcetera. C में आ जाएगा सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है। और सेकंड में आपका इसमें लाइफ साइकिल आ जाएगी इंसेक्ट की, और बी में लाइफ साइकिल आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें आपके केवल अलग अलग दे रखे हैं, बाकी बात वही है, लाइफ साइकिल की बात वही है, ठीक है, कि जीवन चक्र पूछ रखा है, बाकी जिनका पूछ रखा है वो अलग अलग है, कभी आप उनको भी सेम कर दो, ठीक है। तो इसमें भी आपकी काफ़ी चीज़ें न्यू एड ऑन हुई है। यूनिट थर्ड, इसमें like insect, silk worm and honey bees, ठीक है। हम्म, बी वाला यूनिट थर्ड का जो बी है वो आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पोलिनेटर वाला, है ना। और यूनिट फोर में आप पढ़ोगे principle of pest sampling. Unit five आपकी इन दो पार्ट में डिवाइड कर रखी है। आईपीएम ये एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, ये आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और हर बार ये देखने को मिलता है एग्जाम में, इंटरनल में भी देखने को मिलता है भाई, एक्सटर्नल के साथ साथ में, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्या, m.sc का syllabus कंप्लीट, ठीक है। तो I hope guys कि आपको वीडियो समझ में आई होगी, और बाकी आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जाकर मैसेज कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ में अगर आपको किसी टॉपिक पर जल्दी से जल्दी कोई वीडियो चाहिए तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं।